अजीज खान जी, यहां पर सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या जरूरी है बाजारों का मजहबीकरण करना, जब हमारे देश में संस्थाएं हैं और किसी भी कानून में नहीं लिखा कि हलाल सर्टिफाइड चीजें मैंडेटरी हैं किसी भी बाजार में, तो इसे थोपना क्यों, ये जरूरी क्यों?
देखिए प्राची जी, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये इस बाजार में मजहबीकरण कर कौन रहा है। अभी आप देखें कि जो हलाल का सर्टिफिकेट है वो ले कौन रहा है। आप एक लाइन से देखें तो इसमें जो हिंदू भाई है वो हलाल का सर्टिफिकेट ले रहा है, चाहे वो बाबा रामदेव जी हो, चाहे वो नेस्ले हो, मदर डेयरी हो, डाबर हो, अमूल हो, ये जितनी कंपनियां हैं ये हलाल का सर्टिफिकेट ले रही हैं। एक बात, लेकिन मैं एक बड़ा मैटर स्पष्ट कर दूं कि बार बार इस पे कई दिनों से बड़ा चर्चा हो रहा है, तो हलाल का सर्टिफिकेट दे कौन रहा है और ले कौन रहा है? अगर देने वाला गुनहगार है तो लेने वाला भी गुनहगार है। पहली बात, लिया क्यों जा रहा है? देखिए हलाल का जो मसला है वो देखिए कुछ जिसके खास प्रथा है। प्रथा यह है कि कुछ मांसाहारी चीजें होती हैं उस पर हलाल सर्टिफिकेशन होता है।
ठीक है।
लेकिन अब ये आप कहिए दाल पर हो, चीनी पर हो, नमक पर हो, तेल पर हो, तो ऐसे प्रोडक्ट पर हलाल और हराम का कोई इशू नहीं है। ये कहीं ना कहीं ये सेल्फ मैनिपुलेटेड है और बीजेपी अननेसेसरी इसको मुद्दा बना रही है।
नहीं, ये सेल्फ मैनिपुलेटेड अगर होता, अजीज खान साहब, एक मिनट, एक मिनट, एक सेकंड, बस मेरा एक सवाल ऐड कर लीजिए, बस एक सवाल ऐड कर लीजिए।
सवाल इस बात का है, और सुन लीजिए प्राची जी, बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर कह रहा हूं
आपने बड़ा क्लियर कहा कि ये ऐसे प्रोडक्ट्स जो कि शाकाहारी प्रोडक्ट्स हैं उस पर halal certification जरूरी नहीं है। जितने भी बाजार में छापे पड़ रहे हैं वहां पर ऐसे ही प्रोडक्ट्स पर halal certification है और इसी पर बवाल है कि हर प्रोडक्ट पर halal certification की जरूरत क्यों है।
मैं, प्राची जी वही कह रहा हूं, जब 5 राज्यों में चुनाव आया तो हलाल हराम आपको समझ में आया, 7 साल से नहीं समझ में आ रहा था, 10 साल से केंद्र में नहीं समझ में आ रहा था। हकीकत यह है, ये हराम और हलाल का इशू नहीं है। जो लोग चाहते हैं वो ले रहे हैं। जब ऐसे लोग जो सर्टिफिकेट दे रहे हैं उनके पास लोग संपर्क करते हैं, वो दे रहे हैं। लेकिन ऐसी स्थितियों में सिर्फ मांसाहारी चीजों पर halal certification वैलिड है, शाकाहारी पर वैलिड नहीं है।
ठीक है, लेकिन अरे इसीलिए तो अजीज खान जी शिकायत की गई कि सिर्फ मांसाहार से निकलकर ये शाकाहार तक पहुंच गया था और शाकाहारी प्रोडक्ट्स पर भी halal certification अनिवार्य हो गया था, बाजार का मजहबीकरण किया जा रहा था और इसीलिए बैन लगाने की बात उत्तर प्रदेश सरकार कर रही है।
इस बात को हर आदमी जानता है, उसके बाद भी कहीं ना कहीं ये गुमराह करने की बात।
रही बात इलेक्शन से जोड़ने की, तो मैं एक छोटा सा जवाब ऐड कर लेती हूँ राकेश त्रिपाठी जी का। राकेश त्रिपाठी जी, 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव है, इसीलिए आपको याद आ गया ये सब कुछ।
देखिए, 17 तारीख को दो राज्यों के चुनाव समाप्त हो चुके हैं, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। इसलिए चुनाव को जोड़ करके इस पर बात करना मुझे लगता है ये बेईमानी है। देश में हर समय कोई ना कोई चुनाव होता है, तो क्या देश में इस तरह के निर्णय ना हो? और ये चुनावी राज्यों में बैन करने की बात नहीं हुई है, ये उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया है। सरकार के पास शिकायत है, सरकार ने परीक्षण किया और निर्णय किया है। ये अजीज खान साहब पूछ रहे हैं कि ये पतंजलि क्यों ले रही है या दूसरे ऐसे प्रोडक्ट्स क्यों ले रहे हैं।
ठीक,
सच ये है कि 20% से से ज्यादा की आबादी इस समय देश में मुसलमानों की होती जा रही है और ये नैरेटिव लगातार क्रिएट किया जा रहा है कि मुसलमान हलाल प्रोडक्ट ही केवल खरीदे। कोई भी व्यवसायी घराना ये नहीं चाहता है कि देश की आबादी का एक बड़ा हिस्सा हमारे इस सर्टिफिकेट के कारण हमारे प्रोडक्ट ना खरीदे।
ठीक,
अरे अजीज खान के को भी ये निर्देश हो जाएगा, मौलवियों का फतवा आ जाएगा कि केवल हलाल वाला ही दूध, हलाल वाला ही दूध
बहुत जल्दी से अजीज खान जी इस पर छोटा सा रिएक्शन ऐड कर दीजिए, फिर बाकी मेहमानों के पास जा रही हूँ।
जी जी जी, देखिए राकेश जी, आप पढ़े लिखे विद्वान शख्स हैं।
हाँ,
कोई भी मुसलमान, कोई भी, मैं नहीं, कोई भी मुसलमान सिर्फ हलाल चाहता है सर्टिफिकेशन और हलाल चाहता है चीजों जो मांसाहारी चीजें हो, वो नमक, तेल और उसके बाद चावल दाल पे हलाल की बात नहीं करता है। क्या बात आप कर रहे हैं, पढ़े लिखे इंसान है आप।
वही गलत है, ये इलीगल है, कार्रवाई होनी चाहिए।
ना कोई मुसलमान ऐसा चाहता है और ना मुसलमान ऐसा इस बात को एडमिट करता है। पहली बात समझिए आप, मुसलमान इसको इंडोर्स नहीं करता कतई कि आप चावल हलाल दो, दाल हलाल दो।
अरे तो फिर अजीज खान जी वो संस्थाएं ऐसे प्रोडक्ट्स पर, अजीज खान जी एक सेकेंड, फिर वो संस्थाएं ऐसे प्रोडक्ट्स पर क्यों दे रही हैं हलाल सर्टिफिकेशन?
क्या मतलब रह गया इस चीज का? ये कहीं ना कहीं ये सेल्फ मैनिपुलेटेड और जनता को गुमराह करने की बात है।
मना कर देना चाहिए। अगर कंपनी वाले आ भी रहे हैं तो उन्हें तो अपनी धार्मिक मान्यताएं बताकर समझा देना चाहिए कि गलत है, हम नहीं देंगे चीनी पर, हम नहीं देंगे कोलगेट पर, हम नहीं देंगे साबुन पर, हम नहीं देंगे कॉस्मेटिक सामानों पर।
जो लोग कर रहे हैं उन पर प्रतिबंध लगाइए और जो ले रहे हैं उन पर प्रतिबंध लगाइए।
क्यों नहीं मना करते हैं? मना कर देना कि हम सिर्फ नॉनवेज आइटम पर ही देंगे। वो संस्थाएं तो मना नहीं करती हैं।
भाई देने वाले गुनहगार हैं तो लेने वाले गुनहगार नहीं है क्या?
तो दोनों को गुनहगार मानिए ना, आप एक पक्ष को क्यों क्लीन चिट दे रहे हैं?
बाबा रामदेव 200 करोड़ रुपए लिए हलाल का सर्टिफिकेट।